नमस्कार दोस्तों, बहुत सारे फार्मर भाई जो हैं मुझे कमेंट कर रहे हैं, क्या इसी फार्म जो है उत्तर दक्षिण दिशा में क्या बन सकता है? तो दोस्तों पहले तो हम ये समझे कि हमारे इंडिया में के क्लाइमेट के हिसाब से फार्म का जो स्ट्रक्चर किस प्रकार से होना चाहिए। दोस्तों हमारे इंडिया में का जो क्लाइमेट है वो ये है कि रात में टेम्परेचर कम हो जाता है और दिन में जो है टेम्परेचर ज़्यादा रहता है। मैक्सिमम जो है हमारे यहाँ पे करीब सैंतालीस अड़तालीस डिग्री तक भी टेम्परेचर चला जाता है दिन में के समय में हमारे इंडिया का जो क्लाइमेट है। तो दोस्तों इसी के कारण जो है हम फार्म का जो निर्माण इस प्रकार से करते हैं कि सूर्य जैसे ही उदय हो तो फार्म की मंगरी से होते हुए और दीवार से जाके और अस्त हो जाए। तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा जो गर्मी है वो छत ही रोक ले और फार्म के अंदर कम से कम गर्मी हो। ये होता है हमारा पूर्व पश्चिम डायरेक्शन में फार्म बनाने का मेन कारण। दूसरा जो मेन कारण ये होता है कि जब भी हवा जो चल, हवाएँ जो चलती है तो हमारे इंडिया में जो हवा जो है, हवा जो है हमारे यहाँ पे उत्तर से दक्षिण की तरफ चलती है, तो उसके कारण जो है फार्म के अंदर का जो है क्रॉस वेंटिलेशन बहुत ही आसानी से हो जाता है। तो इसके कारण जो है हम दो कारण जो है, एक तो सनलाइट के कारण और दूसरा हवा के वेंटिलेशन के कारण जो है हम फार्म का जो डायरेक्शन पूर्व पश्चिम रखते हैं। किंतु अब हम बात करते हैं कि इसी फार्मिंग में, तो इसी फार्मिंग में तो दोस्तों हमारे फार्म का क्लाइस जो है क्रॉस वेंटिलेशन तो हमको करने की ज़रूरत नहीं। अब हमको जो इसी फार्मिंग जो मेन जो वेंटिलेशन है वो तो हमारे एग्जॉस्ट फैन और कूलिंग पैड का काम वो वाला काम कर देते हैं। अब दूसरी जो सब सबसे बड़ी जो समस्या है कि हम अगर फार्म की जो डायरेक्शन चेंज कर दें तो यहाँ पे पूर्व पश्चिम न करते हुए अगर यहाँ पे हम उत्तर दक्षिण कर दें, मान लीजिए हमने कि फार्म की डायरेक्शन हमने चेंज कर दी और हमने जो फार्म बनाया वो बनाया उत्तर दक्षिण डायरेक्शन में। तो दोस्तों अब हम देखेंगे कि जो सनलाइट जो है पूरे फार्म के के ऊपर गिरेगी और फार्म के ऊपर हो से होते हुए दूसरी साइड जब जाएगी धूप तो वो भी फार्म के ऊपर ही सीधे पर्दों के ऊपर ही गिरेगी। तो उसके कारण जो है फार्म के अंदर का जो टेम्परेचर जो है वो ज़्यादा रहेगा। तो उसके कारण जो है हम जो जिस प्रकार से हम जो आउटपुट जो लेना चाह रहे हैं उस प्रकार से हम आउटपुट नहीं ले पाएंगे। किंतु दोस्तों अब हम तो इसी फार्मिंग कर रहे हैं तो हम सनलाइट को हम किस प्रकार से रोकेंगे, ये हमको सोचना पड़ेगा। दोस्तों ये मैंने प्रैक्टिकल नहीं किया है, किंतु जो जो थ्योरी है, जो सिद्धांत जो बोलते हैं हम सिद्धांत के ऊपर अगर हम समझें तो अगर हम इस प्रकार से अगर फार्म अगर बना भी लें, उत्तर दक्षिण दिशा में अगर बना भी लें, तो हम दोस्तों कृत्रिम तरीके से हम ऐसा क्या करें कि फार्म के अंदर के टेम्परेचर को जो है सनलाइट जो है उसको टेम्परेचर को नहीं बढ़ा पाए। तो दोस्तों उसका एक सीधा जो है मैंने सॉल्यूशन जो सोचा है कि इस प्रकार से क्या ये संभव है क्या। दोस्तों ये मैंने किया नहीं है और आपने जो सवाल किया उसका मैं जवाब देने की कोशिश कर रहा हूँ। ऐसा नहीं होना चाहिए कि यार आपने कहा था और इस प्रकार से हमने फार्म में इतना खर्चा कर दिया और उसके बाद में जो है रिजल्ट हमको जीरो मिल रहा है। तो दोस्तों हम जो है कृत्रिम तरीके से जो है फार्म को जो है अगर यहाँ पे अगर हम प्लांटेशन कर दें, दोनों साइड अगर हम फार्म के आसपास जो है प्लांटेशन अगर कर दें और प्लांटेशन इस प्रकार से करें कि जितनी भी सनलाइट आए तो वो प्लांट के ऊपर ही गिरे, फार्म के ऊपर नहीं जाए, तो ये एक सस्ता कारण, सस्ता और बहुत ही बढ़िया उपाय हो सकता है कि हम इस डायरेक्शन में भी फार्म बनाएँ और फार्म को जो है हम पूर्व पश्चिम दिशा के हिसाब से ही के जैसे ही रिजल्ट हम ले पाएँ। तो दोस्तों ये कारण हो सकता है कि हम इस प्रकार से जो है प्लांटेशन कर दें, बड़े बड़े पौधे और घन, घने पौधे लगा दें ताकि जो है जितनी भी सनलाइट आए वो पौधों के ऊपर ही गिरे और फार्म की दीवारों के ऊपर नहीं जाए। तो दोस्तों ये एक सस्ता और सीधा उपाय हो सकता है। दूसरा जो उपाय मैं समझ रहा हूँ वो ये होता है कि अगर हम इसमें अगर नौ इंच की दीवार ही बना दें, यहाँ पे अगर आप नौ इंच की दीवार ही बना देंगे तो सनलाइट कितनी भी अगर आएगी ना तो दीवार जो है पर्दे की तुलना में दीवार ज़्यादा गर्मी रोक लेती है और उसके कारण जो फार्म के अंदर का जो टेम्परेचर जो बढ़, बढ़ने वाला है वो टेम्परेचर भी जो है नौ इंच की दीवार उसको आसानी से रोक सकती है। तो दोस्तों अगर हम चाहें तो ये दो प्रकार का उपयोग करके हम उत्तर दक्षिण डायरेक्शन में भी इसी पोल्ट्री फार्मिंग हम हमारे इंडिया में भी हम कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं। क्योंकि दोस्तों देखिए ये किसी ने किया नहीं है, किंतु जो हमारे जो सिद्धांत जो बोलते हैं वो सिद्धांत के अगर हम ऊपर अगर हम चलें तो इस प्रकार से संभव है कि जितनी भी सनलाइट आएगी उसको दीवार भी रोक सकती है और चाहें अगर हम दीवार नहीं भी बना पा रहे हैं तो हम इतनी बढ़िया तरीके से प्लांटेशन कर दें तो उससे डबल फ़ायदा है कि हमारे फार्म के आसपास जो है हवा का फ्लो भी बड़ा वो बना हुआ रहेगा, ऑक्सीजन भी ज़्यादा रहेगी और फार्म के अंदर का टेम्परेचर वैसे ही कंट्रोल हो जाएगा। अगर जिस जहाँ जहाँ पे प्लांटेशन हुआ रहता है वहाँ पे चाहे ओपन फार्मिंग भी हो तो वहाँ पे जो है टेम्परेचर ऑलरेडी तीन से चार डिग्री कम रहता ही है। तो दोस्तों अगर हम प्लांटेशन अगर कर देंगे तो भी संभव है, अगर हम दीवार खड़ी कर दें तो भी इसी फार्मिंग संभव है। धन्यवाद दोस्तों।